पहाडों से जुड़े कुछ दिल्चस्प तत्थे Interesting Facts About Tables आज हम जानेंगे पहाडों से बने कुछ दिल्चस्प तत्थेों के बारे में रियांश और वंदरा स्कूल के पार्क में बैठे हैं और पहाडों के बारे में आपस में बात कर रहे हैं कल मैंने इंटरनेट से पहाडों से जुड़ी कुछ दिल्चस्प बाते जानी दिल्चस्प बाते? मुझे भी बताओ ना रियांश ठीक है बताता हूँ सबसे पहले तुम्हें नौ के पहाड़े के बारे में मज़ेदार बात बताता हूँ ठीक है बताओ देखो ये है नौ का पहाड़ा इस पहाड़े की दूसरी संख्या है अठारा यदि हम अठारा के दोनों अंकों एक और आठ को आपस में जोड़ दे तो उत्तर आएगा नौ ठीक ऐसे ही नौ के पहाड़े की किसी भी संख्या के अंको को आपस में जोड कर देखो उत्तर नौ ही आएगा सच में मुझे विश्वास नहीं हो रहा मैं खुद करके देखती हूँ नौ के पहाड़े की तीसरी संख्या है 27 इसके दोनों अंको दो और साथ को जोड़ने पर उत्तर आएगा नौ 34 संख्या 36 के दोनों अंखो 3 और 6 को जोड़ने पर भी उत्तर आएगा 9 पांचवी संख्या है 45 इसके दोनों अंखो 4 और 5 को जोड़ने पर भी उत्तर 9 आ रहा है चटवी संख्या 54 है और इसमें अंख है 5 और 4 जिसको जोड़ने पर उत्तर आएगा 9 अब मैं 9 के पहाड़े की साथवी संख्या 63 के दोनों अंख 6 और 3 को जोड़ कर देखती हूँ उत्तर आया 9 अरे वह ये तो मज़ेदार है 9 के पहाड़े की सभी संख्याओं के अंकों को जोड़ने पर उत्तर 9 ही आता है क्या किसी और पहाड़े के बारे में ऐसा ही कुछ और मज़ेदार तथ्य पता है तुमको हाँ, देखो ये हैं एक से लेकर 10 तक के पहाड़े देखो, अगर इसमें नंबरों की पंक्ती को बाएं से दाएं की तरफ पढ़ें तो ये एक विशेश पहाड़ा दर्शाती है जैसे पहली पंक्ती से हमें एक का पहाड़ा मिलता है दूसरी में दो का पहाड़ा लिखा है और तीसरी पंक्ती में तीन का पहाड़ा है ऐसे ही किसी भी पंक्ती को बाएं से दाएं पढ़ लो वो एक पहाड़ा बना रही है और उपर से नीचे की तरफ इन पंक्तियों को पढ़े तो भी ऐसे ही पहाडे नजर आ रहे हैं अरे हाँ, ये तो कमाल का दाटर्न है जैसे पहली दाएं से बाएं की पंक्ति में एक का पहाडा है और पहली उपर से नीचे की पंक्ति में भी एक का पहाडा है वैसे ही सात्वी दाएं से बाएं की पंक्ती में साथ का पहड़ा है और सात्वी उपर से नीचे की पंक्ती में भी साथ का पहड़ा है इस तरह तो पहाडों में और भी कई मज़ेदार पैटर्न होते होंगे क्या तुमको किसी और पैटर्न के बारे में पता है? मुझे तो और किसी पैटर्न के बारे में नहीं पता है चलो ना मैडम से पूछते हैं ठीक है चलो तो आज हमने देखा कि पहाडों में हमें कितने मज़िदार पैटर्न मिलते हैं